कर दो कि अज़िए देना मुल्चे भी खेलना देना तुम लोगों का शुरू हो गया मस्ती करना शांती से खाओ यह सब आपकी लाड़ की वेज़े से हो रहा है हाँ ठीक है अभी शुरू मत हो जा मैं पहले ओफीस से थका हुआ आया हूँ इतना लेट क्यों होआ पिता जी ने खाया खाया दवा खाली हाँ खाना खाऊंगी पिता जी सो गई क्या बुक पढ़ रहे होंगे अभी सोय नहीं होंगे ठीक है वो टावल देना मैं गेम खेल रह सुनिये आपके एमडी ने आज घर पर फोन किया था तुझे भी फोन कर दिया क्या अरे आपको तो चार बची बुलाया था ना आज मंडे एडिटिंग है इसलिए पापा फोन डोना खेलना है जो पहले खाना खतम करेंगा उसी को मोबाइल मिलेगा ठीक है अच्छे से अच्छा उसका जवाब नहीं दिया क्यों लेट हुआ अंडी ने तुझे फोन किया था ना फिर क्यों पूछ रही यह बार बार मुझे ये गेम खेलने में बहुत मज़ा आ रहा है अब मुझे देना कि सुनिये आपने अलाम लगा दिया क्या हाँ मैं भूल गया था सुम्ह मुझे जल्दी जाना है सवातिन का आलाम लगा आप खुदी लगा लो ना फोन इनी के पास तो है यहां एई खेलना बंद करो फोन दो मा को फोन दो मुझे दो ना फोन मुझे दे सोना नहीं है कि अश्विनी श्री अभी तुम दोनों सो रही हो या नहीं आप कहानी क्या कहानी क्या तू जरूर मेरे हाथ से मार खाएगी चलो सो जाओ तो पापा आपी सोना दो ना अश्विनी दादेजी के पास जाओ उनके बहुत कहानी आए वो सुनाएंगे पापा बहुत थग है चल चल दादा जी से सुनते हैं ठीक है चल जी बता रहे थे उनके सर में दर्द है पता नहीं आप यह दोनों क्या परिशान करने वाली है बच्चे ऐसे ही होते हैं चलो शोड़ो आपका क्या है आप तो आफिस आफिस करके चले जाते हैं चुट्टी की दिन इनको मैं कैसे मुझे पता है उसमें भी वो छोटी वाली है ना ऐसे ऐसे सवाल करती है कि मैं जवाब नहीं दे पाती मैं तुमसे सवाल नहीं कर पाता हूं कम से कम वो तो सवाल कर पाती है कल सुबह ऑफिस जाना ऐसा बोल रहे थे ना भूल गए क्या चुप-चाप सोजाओ सच बता है त से त्रम नहीं आ रहे है इसमें क्या देख रही है क्या दाटा जी फेससा बश्काश प्राइखा बापा पड़ा फ़न रखिया घ्लिकाशल मेरे लिए यह फोन है अब कर पर हमें तो गेम खेलने के लिए तो आपके लिए फोन है उसमें जा सुननी है तुम लोगों ने होमवर्क कर लिया कर लिया दादा जी तो फिर अंदर जाकर टीवी में कोई किस तरह की कहानी सुनाओ तुम्हें लैपक मैं तुम्हें है त쪽에 कहानी सुनाओ किस तरह की कहानी कर अंदर जैंट हैशा थे गहना कि आप पुर्त वे तुम्हें शुरू करना का नंगरानी का इक गाँ था वहां यхए जमीनदार रहता था जमीनदार मतलब बहुत पैसे वाले काओं के बड़े आद्बी होते हैं वो लोग हर कोई उन्हें हाद चोड़कर इज़त देते हैं उनके दो बच्चे थे बड़े बेटे का नाम सूर्य प्रभु दूसरे बेटे का नाम रुद्र प्रभु वो दूसरा चिन्नई के एक महाविध्याले में पढ़ रहा है मतलब कॉलेज में पढ़ रहा है उसी कॉलेज में पढ़ने वाली एक लड़की से रुद्र प्रभु प्यार करने लगा मतलब लव दादाजी हमने टीवी पढ़ देखा अब कहानी सुनाई है हाँ लव ही है अरे क्या दादाजी आपको यह पता नहीं था क्या जब मैं कहानी सुनाता हूं तो बीच में ऐसे सवाल नहीं कर रहें समझ गई ठीक है दादाजी वह रुद्र प्रभू उस लड़की से प्यार करता है न मतलब लापना दादाजी अरे शब्द को छोड़ क्यो उस लड़की से लव करता है वहां से कहानी शुरू करता हूं क्या हुआ पहले हम भाईया और भावी से आशिरवात लेंगे और उसके बाद अपनी जिंदगी की शुरुआत करेंगे मेरे भाईया भावी जानती हो मेरे भाईया भावी मुझसे बहुत प्यार करते थे बहुत खुब्सूरत है ये पहुत खुब्सूरत है ये पहुत मित्सके खुब्सूरत है ये ये अविव्स पहुत आपकते ये लुट्रा भाईया उनवागे बमलागे आर रहा भाईया ये ये जोलोड़वा फ्र पहले तो तुम मीरी लुफर गवैरे लेकिन अब मीरी बीवी हो लवार लेट आ सकती है लेकिन बीवी नहीं आ सकती है और लेतsomething के तो लेट आयेगी दो जब सूना पड़ेगा आज पूरी रात सूना नहीं है क्या और कल कल भी अच्छा मैं जब से आया हो तब से एक सवाल पुछना है घर में भावी की फोटो है सासुपा की फोटो है क्यों मैंने उन्हें अब तक देखा नहीं है ना घर में वही सबसे बड़े है बड़े लोगों का अशिर्वात तो लेना ही होगा ना उसकी ज़रूरत नहीं है ऐसा क् को बोल रहे हैं आप पहले ये दूद्ध पीलो पहले आप पीजिए अच्छा मेरे सवाल का जवाब नहीं दिया कुछ सवालों के जवाब नहीं होते हैं तुम दूद्ध पीलो अच्छा एक और बात बोल देखो ये बात करने की जखे तो नहीं है तो ये कैसी चगा है थोड़ी देर में तुम्हें सब कुछ समझ में आ जाएगा ये कैसे हो गया ये घर पुराना है ना स्विच्छ लूस हो गया होगा मैं देखता हूं हाँ अच्छ लग रहा है कि हमारी पहली रात आज उजाले में ही होगी हम ऐसे नहीं चलेगा लाइट आफ का तीजे ना चाहिए ना उसे जाएगे ना कि अच्छ प्रक्राइब कि अच्छ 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 यह कौन है मालिक यह पशुपती की बीवी है क्या चाहिए आप से मिलने आई है ठीके तुम अंदर जाओ जी आपके यह क्या बात है मेरे पती ने इस घर के लिए बहुत वफदारी की है बहुत सेवा करी है और आप वो जेल में है मालिक पशुपती अपने घर में काम करता था अपने बड़े मालिक है ना उसके उपर बहुत विश्वास करते थे दिन में सो बार उसका नाम लेकर पशुपती पशुपती बुलाते रहते थे और वो भी बड़े मालिक के हर आदेश का पालन करता था उन्होंने कुछ गलत नहीं किया मालिक वह बहुत सीधे हैं मुर्ति की चोरी करी है सब गाउवाले ऐसा बोल रहे हैं क्या करो समझ नहीं आ रहा बाबी लेकिन उस दिन अगर ये घटना नहीं होती न तो हमारे बड़े मालिक आज हम सब के बीच जिन्दा होते हैं मिलने जाती हो तो मिलने नहीं देते हैं मालिक ठीक है मैं वकील से मिलकर बात करता हूं देखते हैं वह क्या बोलते हैं मालिक मैं आपके भरोसे हूं मालिक जब तक बड़े मालिक थे उनका बहुत खयाल रखते थे ठीक है आप उठिये मैं वकील से जरूर बात करूंगा जो भ कितने दिनों से काम कर रही हो मैं मैं बच्पन से आती जाती रहती थी लेकिन बड़े मालिक की गुजरने के बाद ही मैं इस घर में काम करने लगी क्योंकि इस घर में तो मुझसे पहले बड़े पापा काम करते थे ना अच्छा आप होस्पिटल गई थी ना डॉक्टर ने क्य कहा चेक तो कि आप अगर कुछ कहा ही नहीं उन्होंने कुछ नहीं पिर क्यों बार-बार ऐसा हो रहा है पता नहीं अरुवेदिक दवा वो खाने से सेहत बहुत अच्छी होती है आप चार पात दिन लगातर पियो शरीर के अंदर जो भी समस्या होगी वो ठीक हो जाएगी मैं अच्छा अंजली तुमने डॉक्टर की पढ़ाई के तो इस घर में क्यों काम कर रही हो जाओ मालकिन आप हर वक्त मेरा मजाक उडाती रहती हो मैं जाकर दवा लेकर आती हूं ठीक है मैं और आप बिलकुल एक जैसे है ना हम दोनों एक कैसे हुए देखिये ना हमारी शाद कर दोनों को मना करे शादी में जरूर लाता तुम्हें एक बात पता है हमारे प्यार के बारे में मैंने सिर्फ अपने भाई को बताया था पता है वो क्या बोले थे क्या कहा हूं नोने क्यों भाईया बावी चली गई है इसलिए उदास हो क्या वो सब रहने थे तूने उसको तो बताया ना मुझे ने बताएगा क्या अपने भाई से चुपाएगा उसके बोलने के बाद तेरे भाई को पता चला कि मेरे भाई के दिल में क्या है यह क्या बोल रहे हो तेरे प्यार के बारे में अच्छा वो बात भावी ने बताई क्या उसको तु जो कुछ भी बताता है व него मुझे बताती है आपको बटाऊं या भाबी को बताऊं बात तो एक ही हुई न मेरे लिए अब क्या है तेरे बारे में में पापा से बात करनी है बस इतना ही, खेल गतना है पापाндो तरह किया भाहिया अपने परिवाय में आखरी शादी तेरी ही है वो तेरी इच्छा से हो नहीं चाहिए तु घबरा मत इलिए पक्राइब करुगा क्यूच घा Qin अब चल अच्छा जाने दीजिए ना जो हो गया सो हो गया उसे तो हम बदल नहीं सकते लेकिन अब जो होने वाला है उसे हम जरूर बदल सकते हैं यह क्या बोल रही हो तुम हम दुनों की शादी में किसी ने हमारी हल्प की थी आपने कहा था ना किसकी बात कर रही हो तुम अर हाँ अच्छा हुआ तुमने याद दिलवा दिया घर पहुंचते ही मुझे वकील से बात करनी है हुम हालो हालो सर मैं रतनावल का बेटा अरुद्र प्रभु बात कर रहा हूं है मेरे गहर में पश्वत्र काम करता था किस गले में सुना आव के बहुं SUS हाँ हो जाएगा सर वकिल सब यस खेल सब को पता है क्या हाँ मुझे केस के बार में पठा चला था लेकिन यह डिटरेस मुझे पता नहीं हाँ मैं फैर देख़्े बोलता हूं सर फिर कि एया देख लेता हूं सर, हो जाएगा सर, थैंक्यो सर, थैंक्यो, अच्छा मैं रखता हूं, ओके सर, आपको बुरा तो नहीं लगा ना, किस बात का, नहीं वो कल रात को, कल रात के लिए तुम और कितना माफी माँगोगी मुझसे, पर सच बोल रहे हूं, मुझे है ना, देखो रात तो गुजर गई, लेकिन दिन अब भी बाकी है, क्यो ना हम दिन में, ये क्या कह रहे हैं, मैं भी तो वही कह रहा हूं कि हम दोनों कुछ और ही बात करते हैं, अपको गाउं भी तो जाना है ना, मेरे पापा से मिलना है ना, पर तुम्हारे पापा तो मुझे पसंद ही नहीं करते हैं, तो क्या हूँआ, एक लड़की को उसके पापा पढ़ाते लिखाते हैं, पापा के बिना मैंने शादी कर लिए मुझे अच्छा नहीं लग रहा है, एक बार मैं उनसे मिलना चाहती, मुझे उनके पास ले चलोगे, हम शादी के बाद उनके पास गय थे ना, उन्होंने हमारे चेहरे पर दर्वाजा बंद कर दिया था, एक बार भी हमसे बात नहीं क अभी तो तुम नहीं कहा ना, वैसे भी रात में मैंने नहीं, तुम ने कहा था, ची, जाएए ना, हम पापा से मिलेंगे, फिर सब कुछ ठीक हो जाएगा, और अगर वो हमारे साथ आगे, तो कितना अच्छा होगा, हम उन्हें अपने साथ रखेंगे ना, जरूर रखेंग किया हुआ, किया हुआ, किया हुआ, किया कहा है, दूद, अभी तो डाइनिंग टेबल पर आपने पिया था ना, और कल तुम लेकर रही थी, कल तो फर्स नाइट थी इसलिए, फर्स नाइट पूरी नाइट वेस्ट हो गई, आज होगी हमारी फर्स नाइट, ठीक है मैं हाथ हटा ये ना, पहले जाकर लाइट आफ कीजे, मुझे शरम आती है, हाथ हटा, क्या हो मेगना, हाथ हटा, मेगना, कुछ से ही कह रही हूँ, चल बाहर जा, दिन में तुसका मूड अच्छा था, इस रात में क्या हो जाता है, पूरा मूड आफ कर दो, इसने, बहुत लोगों को एरेस किया गया है सर, इसमें जो बेगुना थे, उनको पुलिस ने रिलीज कर दिया है, सबको नहीं सर, गाहँवालों की कंप्लेन पर पशुपती को रिमांड पर रखा है, ठीक है, एक काम कीजिए, इस्पेक्टर से बात करके, एफ आयर कॉपी लाकर मुझे दो, फिर मैं देखता हूँ, आप चिंता मत कीजिए, ये तना बड़ा केस नहीं है जो जमाना पे भाहर नहीं आ सकता, वो हमारे घर का नौकर नहीं बल्कि हमारे परिवार का हिस्सा था, मुझे अच्छी तरह पता है, ये आप मुझे मत बताईए, जब बड़े साहब थे, मैं तब से उनको जानता हूँ, वो आपके पापा की आखरी सांस तक उनका देख बाल किया, क्या कर सकते हैं, बुरा व पानी लियाओ, कुछ नी चाहिए मुझे, कुछ नी चाहिए मुझे, तुम जा सकते हो, ठीक हम जो, आप महमा नमजी करने में बिल्कुल उने पापा की तरह हो, इसमें एक सायन कर दीजिए, बागी सब मैं देख लूँगा, सायन तो हो चुकी है, जामीन हो जाएगी, फिकर मत करना, ठीक है, मैडम को याद किया है, ऐसा बोल दिना उनको, नमस्ते, चल जाँ, क्या मालकिन, फोटो क्यों देख रही हो, पता नहीं किसकी बुरी नजर लगी, बहुत छोटी सी उम्डर में दोनों चल बसे, अच्छा, अंजली, ससोची की फोटो क्यों नहीं लगी है, वो भी इधर ही लगी होई थी, क्या हुआ पता नहीं, छोटे मालिक ने उसे यहां से हटा कर, पुराना सामान रखते हैं ना, उस रूम में फोटो को रख दिया है, मुझे पता भी नहीं, वो कैसे दिखते थे, ओ, आप जमिंदर साब को देखी नहीं है ना, जमिंदर साब का फोटो देखना है क्या, मालिक एकदम शान सुभाव के थे, अच्छा, इस गर का गोडाउन कहां है, मालकेन, आप कहो तो पुराना सामान रखते हैं, उस रूम में लेकर जाती हूँ, मैं आपको मालिक की फोटो दिखाती हूँ, लेकिन इस बारे में किसी को पता नहीं चलना चाहिए, नहीं, नहीं, किसी को नहीं बोलूँगी, अब चलें क्या, क्या है को आप अचलना? आप अचलना. कि यहीं कहीं तो फोटो रखा था अंजली यही फोटो है क्या नहीं नहीं वो फोटो नहीं है मालकिन अगर छोटे मालीक ने सुन लिया तो हम तो गये हूं सॉरी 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 पिछा और से समभर कर कुछ और मत किरा देना आ मालकिन यही फोटो है यह वाली हां अंग मालकिन यहीं फोटो है यह जल्डी निकाला है जारे अधु Soul कि ऑने जैसा तुमने कहा ये ब्लdaughter राजा जैसे ही दिखते हैं इसे रख्षट डीजियों चलते हैं यहां से कही मालिक ना जाया ठीक है चलो फोट लेकर जारी हैं यहां पर रख्षा डिखती जीते कि नहीं मैं सब्स刑न मेरी बात मानी है नहीं तुम नहीं भसोगी मैं छोटे मालिक से बात कर लूगी अरे नहीं मालकीन मेरी बात मानी है नहीं सुनिए मालकीन कि अ कि अ यह फोटो यहां पर कैसे आई यह फोटो यहां पर कैसे आई जवाब दो मालिक मालकीन ने वो उसको कैसे मिली यह मालकीन ने कहा कि उन्होंने बड़े मालिक की फोटो नहीं देखी है इसलिए मैं अगर तुमने दोबारा कोई भी ऐसा काम किया ना तो तुम्हें घर से निकाल दूगा मैं इस गजड़े को साफ करो यहां से देख क्यारी उठाकर फेको इसे दोबारा यह फोटो अंदर नहीं आनी चाहिए हाँ ठीक है मालिक मैंने पहले ही कहा था लेकिन छोटी मालकी ने सुना ही नहीं ऐसे कितने लोग हैं जो एक दूसरे को पसंद नहीं करते यह भी पूरी सिंदेगी साथ जी लेते हैं लेकिन हम एक दूसरे से इतना प्यार करने के पावचुद भी एक साथ पुरी जिन्दगी नहीं जी पैग मेगना भाया का फोटो क्यों देख रही है कुछ समझ में नहीं आ रहा है अखरबाद क्या है हमारे साथ ही सब क्यों हुआ हाँ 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 कर दो हाँ स्झाक हाँ स्शक कि ऑा कि अ हो मेग वा कि हम टूरे नहां दो आप दोरे या कर या था चा जा हो जा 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 कि अ जा बाइं दो खित आप आप कि अ क्या बात है जमीदार का बेटा यहां बैठा है बेटा क्या बात है बेटा आप इधर बैठे हो नहीं स्वामी जी बस ऐसे ही घर में कुछ प्रॉब्लम चल रही है इसलिए मनें आपको यहां बुलाया कुछ भी हो आप मुझसे मत छुपाऊ बेटा इस दुनिया में ऐसी कोई समस्या नहीं जिसका समाधान ना हूँ जबसे मेरी शादी हुई है मैं खुश नहीं हूँ स्वामी जी मेगना दिन में तो ठीक रहती है लेकिन रात में पता नहीं उसे क्या हो जाता है मेरी कुछ समझ में नहीं आ रहा है एक काम कीजिए आप अपने परिवार की कुंडली लाकर जोतिश को दिखाईए अगर कोई दोश होगा तो उसके उपाय का हल निकालेंगे ठीक है बेटा मैं चलता हूँ ठीक है स्वामी जी यह बिल्कुल सही कह रहा है मुझे कुंडली लेकर के जोतिश के पास जाना ही चाहिए स्वामी जी आपने तो कह दिया लेकिन भगवान भगवान के आशिर्वात से सब कुछ अच्छा ही होगा सब ठीक हो जाएगा ना स्वामी जी दूद ले लीजिए स्वामी जी मुझे नहीं चाहिए बेटी लीजिए ना स्वामी जी माली काप लेंगे जाओ अपने कुंडली तुमने मेरे हाथ में दे दिया ना अब कोई चिंता मत करो मैं घर जाकर तुम्हारी कुंडली को देखता हूँ क्या उपाय करना है वो भी बताता हूँ ठीक है स्वामी जी लेकिन इस घर में जिनके मृत्ती हुई उनका क्रिया कर्म ठीक से नहीं हुआ इसकी वज़े से भी ये परेशानी हो सकती है बेटा जब आपके पिताजी जीवित थे तब आपके कुल देवता की विधी विधान से हमेशा पूजा होते रहती थी लेकिन अभी तुम्हारे कुल देवता की विधी विधान से पूजा नहीं होती है पहले वो पूजा शुरू करो ठीक है स्वामी जी उसके बाद अगर कोई समस्या आए तो मुझे फोन कर देना ठीक है स्वामी जी मैं घर जाकर इस समस्या का समाधान निकालता हूं जी ठीक है ठीक है तो मैं चलता हूं अच्छा नमस्के मेरे हाथ बने हुए हैं बोलो मेरी देख भाल नहीं कि आप लोगों ने मेरा मंदिर खंडर बन गया है ये तुम लोगों को पता नहीं चल रहा है क्या जब तक बड़े मालिक थे तब तक वो मेरी देख भाल कर रहे थे लेकिन आज मैं कुछ नहीं कर पाऊंगा आप यह सा बोलेंगे तो हम क्या करेंगे ये मेरे हाथ पैर बंदे हुए हैं मैं कुछ नहीं कर सकता आप कुछ कीजिये ना सुमी मैं क्या करूं मैं कुछ नहीं कर पाऊंगा मंदिर के दर्वाजे को ताला लगाओ समय आएगा तब तक आप इंतिजार करो यह स्वामी भी कुछ नहीं कर पाए अब क्या करेंगे श्पूं धुर्ण कर दो नहीं.. हुँ मालक, मालक, सुनिये, मालकिन को कुछ हुआ है उनके कमरे से बहुत आवाद आ रही है और कटिया भी हिल रही है मालक अब जल्दी जाएए हुआ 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 है हुआ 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 है हलो हलो स्वामी नाद जी है क्या रुखिये पापा को देती हूं हाँ बोलो मैं स्वामी जी बोल रहा हूं स्वामी जी मैं रुद्र प्रभू रतनवल का बेटा अच्छा अच्छा बोलो बोलो क्या आपने कुंडली देखी मैं तुमको फोन करने वाला था अच्छा हुआ तुमने किया अब वो कैसी है उसकी हलत अच्छी नहीं है स्वामी जी मैंने कुंडली देख ली है समस्या बहुत बड़ी है उसकी जीवन रेखा बहुत ही कमजोर है बुरे ग्रहों का असर भी है इसलिए उसको ऐसी तकलीफ हो रही है धीरे धीरे सब ठीक हो जाएगा कुंडली में भी यही दिख रहा है लेकिन स्वामी जी यह समस्या तो और बढ़ती जा रही है ठीक है मैं एक काम करता हूँ मैं अपने गुरू जी से जाकर मिलता हूँ वो इसका हल दरूर निकाल देंगे उनसे बात करने के बाद मैं सीधा तुमारे घर पर आता हूँ तुम चिंता मत करो ठीक है स्वामी जी टेक है फोन रखता हूँ हलो हाँ हलो मैं एडवर्केटर सुनिलती वारे बात कर रहा हूँ अहां बोली है सर मैंने बोला थाना है यह सेफ जमरत मिल गया है वो इधर ही है यह अची बात है आपको तो मैं इसको आपके घर पर भेजू किया मुझे एक जरूरी काम से बाहर जाना है आप उसको जल्दी बेज देजिए कैसे भी करके साथ मुझे तक पहुंच जाएगा तुड़ा और जल्दी भेज़ेंगे तो अच्छा रहेगा उसे बोले कि वो जमिदार क्या रहे अच्छा अच्रश्ट हों था इसक पांच ऊंतामत कर मालिक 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 सुनिए तो मैं इस घर में अकेले कैसे रहूंगी क्यों मालकिन इस हालत में और मैं अकेली कुछ नहीं होगा तुम दरों मत पश्चुपती आने वाला है मैं सुभा तक आ जाओंगा अन्जली आती हो मालकिन अन्जली कहां गई थी तू बोलिये मालकिन एक बार बुलाने से क्यों नहीं आई कहां गया वो कौन मालकिन वही मेरा पती मालक बाहर किसी से मिलने गए हैं किस से पाता नहीं मालकिन जूट बोल रही है सच बोल रही हूं पता रही है मुझे मैं जानती हूं कि तुझे सब पता है और यह भी कि वो मेरे बारे में सब जान गया है खबर्दाज मुझसे पंगा लिया नहीं मुझसे पंगा मत लेना है चल जा मालकिन ऐसा क्यों कह रही है डर लग रहा है क्या करूं भाग जाओं क्या कि अरे कि अरे तू सोच रही थी तू मुझे बंद कर देगी है तू मुझे कैद करीगी क्या क्यों मालकिन आप इसा क्यों कर रही है आ गया क्या वो कहां है वो बता कहां है वो मालकिन तो सुबह ही आएंगे मुझे बहुत डर लग रहा है डर लग रहा है तुझे तो जा यहां से घर से बाहर चली जा मैं तो यहां इसी कमरे में रहूंगी मैं इंतिजार कर रही हूँ मैं उसका इंतिजार कर रही हूँ तू जा सकती है जाओ मैं जाती हूं, मैं चली जाती हूं की जगह है क्या स्वामी जी हां यही जगह है गाड़ी साइड में लगा लो आपके घर में एक बुरी आत्मा का साया है किसी उमीद के साथ वो आत्मा यहां आई है जो चीज वो यहां ढोड़ने आई है वो उसको मिल जाएगी तो वो शान्त हो जाएगी आपके घर में हाल फिलाल कोई हिनसात्मक तरीके से मौत होई है गया जी हां स्वामी जी हर काम की पीछे कोई वज़ा होती है आपके घर में जो हिनसात्मक घटना हुई क्या क्या हुआ सब विस्तार से बताओ मेरे परिवार में मेरे पिता जी मेरे बड़े भाई और उनकी पत्नी थी बहुत हस्ता किलता परिवार था हमारा स्वामी जी बहुत है जमीदार, जमीदार, क्या करूँ, अरे आईए जमीदार, अरे अरे एक दम मजनू कि तरह दीक रहा हूँ उसके अलावा और खुबसूरती चाहिए, क्या, मैं इतना खुबसूरत देख रहा हूँ, क्या तुझे, मैं कसब गाकर कहता हूँ, इस गाव में आपके मुकाबले में और कोई नहीं है, आरे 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 ये देखा आपने, इसको कितने बार देखूंगा रहे, कुंदिदा बा नहीं है, छोटा सा एक नारियल चोरी हो गया था, आप एक जमीदार हो, ये बात लोग भूल चुके हैं, पहले जाके नियाए मांगो, अभी, तो, आप ये कैसे बांग सकते हो, इस जमीदारी परफपरा में इसकी दादी की दादी ने जो गलती की है, कुंजो, जमीदार, नहीं, गाड़ी तयार करो, पर देते हैं, पंजयत के लिए जाएंगे, ए मोटो, चलो चलते हैं, अरे जारे जारे जल्दी, आप जल्दी आओ, गाड़ी साफ करो, जल्दी जाओ, इस बेवापुर्व जमीदार के पास काम करना हमारा बुरा नसीब है, ये ले, साइकल तो, पकड़ इसको, थोड़ा पास में किसीद करो, इस साइकल को अच्छे से पहुंच, तू क्या कर रहा है, तू भी पहुंच, ये बहुत बड़ी गाड़ी है, इसको पहुंचने के लिए, तू जादा बॉल मत, ये देख, नया तला लगा कर रखा है, ये क्या बहुत आदम, तू कुंची करके बुला, आच्छा, वो 400 भी जमिदार की, दादी के बारे में क्या है, मुझा अभी जानना है, हाँ, मैं नहीं बताऊंगा, तू नहीं बताऊंगा, बोलाना, देख, उस रहसे को, किसी को नहीं बताना है, तूनने मुझ से कसम लिया है, ये बात मे आपना रतनाविल मालिक है उनके दादा के दादा के पास काम किया था उन दोनों ने अच्छा काम किया था उस परंपरा में आया हुआ लग जाएगा तुझे लग जाएगा था मैं इस गाड़ी की तारीव कर रहा था चला हो शुरू करो पंचायत खतम ना जाए काइगा स्टैंड निकालो स्टैंड निकालो पता है ना चुछ नहीं है इसने कई जगा मार खाया है जिसकी वज़े से इसके हटी-पसली टूटी-फूटी है इसलिए वह ऐसा चलता है लगणी लेकर चलेगा तो अच्छा नहीं लगएगा ना अच्छा यह बात है क्या एक साइकल को जाघ्व तो पूरी राद यहां माला प्रिवार को लेकिन नहीं रहे है मेरे परिवार की पिस जगा रही है जाये मालिक आपका लाग-लाग ऐसान होगा आप इनको कोई ऐसी सजा दीजिए जिससे यह सुदर जाये मालिक अध्यार ठीक है तो सब कहना है कि तू गुनेकार है कुबोल करता है मालिक मैंने इनको कई बार समझाया सुदर जाओ लेकिन यह सुदर ही नहीं रहे हैं मेरे परिवार की इजट जा रहे हैं मालिक आप ही इने कुछ समझाई अभी कैसे होगा गाओं के किसी बड़े इंसान को यह फैसला करना चाहिए ना कौन है इस गाओं में बड़ा इंसान है अरे हम लोग तो इसको इंसानों में गिंती ही नहीं करते और यह खुद को गाओं का बड़ा आदमी बताता है कौने तुम्हारी सजा कम करवा सकता हूं कोई जरूरत नहीं है आप चुपी रहों यह काफी है तुम इसे बोलोगी तो कैसे चलेगा मेरे भी अपनी इजजट है कि नहीं यहां ठीक है वो सब छोड़िये यह जो कहना चाहती है कहने दीजिए अरे इन्होंने अचानक पुछ लिया अब मैं क्या करूं मुझे यहां बुलाकर मेरी बैजज़त ही करवा रहे हो क्या तुम लोगो तुम आपना मुव बंद करके शांती से खड़े रहे हैं यह कुछ बोलेगा तो शायद मुझे इजज़त मिल जाए अरे भाई उसे बोलने देना मालिक आप इस इंसान को इतनी इज़त क्यों दे रहे हैं जल्दी से कोई फैसला सुनाइए ठीक है एक काम करो जी अभी नार राशन पशुपती से ले लो ठीक है बहुत बहुत धन्यवाद मालिक मालिक उसको उठाकर गोडावन में डाल ठीक है मालिक है जाओ चलो हाँ चलते है हुआ बहुआ बहुआ क्या हुआ भाई आखिर बात क्या है वो इन्बा भावी क्या हुआ उन्हें वो यहां नहीं है तो ठीक नहीं लग रहा है इतने दिन एक साथ थे और वो चले गए तो कुछ अजीब सा लग रहा है ओ ये बात है भाई या मैं तो बिल्कुल डर ही गिया था आप फिक्र मुत जाएंगे चलो चलते हैं आजाओ नमस्ते जमीदार साब नमस्ते आप कहीं किसी जरुवी काम से जा रहे हैं नहीं बस मंदिर तक जा रहा है हम लोग आप से ही मिलने आ रहे थे अच्छा हुआ आप रास्ते में मिल गए भगवान का बहुत शुक्रिया एक मिनेट आह मालिक मंदिर जाकर दिया जला भगवान की पूजा कर लेना मेरा आने का इंतजार मत करना मैं इसे बात करता हूं ठीक है मले कि ऐसी क्या बात है जो आप लोग मुझे मिलने आए खेती बाड़ी का सारा पानी बेकार जा रहा है और इसी बारे में आपसे बात करनी थी यह इस तरफ कहां जा रहा है यह तो मुझे ज़त ही नहीं दे रहा है ए पशुपति चले दरा तू इदरा क्यों बुलाया एक बड़े आदमी को देखकर भी तो बिना कुछ बोले जा रहा था ना मुझे बहुत काम है तो क्या मुझे कोई काम नहीं है मैं यहां का जमिन दार हूँ किस नाते से तो अभी बहुत चोटा है तुझे यह सब समझ में नहीं आएगा ठीक है टाइम हो रहा है मुझे मंदिर जाकर दिया जलाना है मैं जा रहा हूँ आरे रुख जाना भाई, वो कामवाली को मैं कितने दिनों से काम पर आजा, काम पर आजा कह रहा हूं, लेकिन वो आ ही नहीं रही है, अखिर क्या कारण है? उसको पता है कि तुसे किस काम के लिए बुला रहा है, इसलिए वो नहीं आ रही है, अच्छा वो सब छोड़, उस दिन जो फंक्षन में पीली साड़ी पहन का दान्स कर रही थी, वो कहा किये तुझे पता है? मैं तुम्हें दिखने में ऐसा वैसा लगता हूँ क्या, मंदिल जाते वक्त तुम उससे ऐसी वैसी बाते कर रहे हो, जिस दिमाग मेरा सटक गया ना, बच के रहा ना मुझ से आप ही उन्हें बोलेंगे तो सही रहेगा मालिक, आप भी पानी लीजिए और उनको भी पानी लेने दीजिए, पानी बरबाद नहीं होना चाहिए ना, सही कहा, इस मामले को रेकर मैं कलेक्टर से बात कर चुका हूँ, ठीक है मालिक्टर जब मुझे बताएंगे, तो मैं आ सिंगापूर का कामधंदा कैसा चल रहा है, बस अच्छा चल रहा है, पर एक तकलीफ है, बार-बार यहां नहीं आया जाए, नमस्ते, बैट जा, यह कौने जानता है, यह वल्ली के चाचा है, सिंगापूर में बिजनस करते हैं, चोटा वाला यही है क्या, मैं शाधी में न पुद्र प्रभू, नमस्ते, बैटा, आपने अपने बेटे को अच्छा पड़ा लिखाया और अच्छे संसकार भी दिये, यह देखकर बहुत खुशी हुई, आप जो भी तारीफ कर रहे हैं, उसका सारा श्रे इसकी मा को चाता है, इस जमिनदारी परंपरा के बारे में न भीया का है, अपने रूम में हैं, ओ, यह आज के जमाने के लड़के हैं, तो दीन सो उसका चेहरा उत्रा हुआ है, कहो तो तेरे भाई को साथ भीजू, नहीं पापा, मैं चला जाओंगा, आईए, तुमने काम खतम नहीं किया, क्या, तुदेख रहे हैं, तुमने काम खतम करना मैं क्या कर रहा हूं, काम ही कर रहा हूं ना मैं, ठीके ठीके, खाना रख दिया है, खाना खाकर काम करो, तेरा खाना खाने से अच्छा है कि मैं दो नारियल खा लूँ, तुम ऐसा कुछ मत करना, नहीं तो एक महीने तुम्हें यहीं काम करना पड़ेगा, ऐसा भी है क् बस हो गया आप कहीं बहार जा रहे है पापा हाँ बेटा का रेडी है अहां रेडी पापा वावन बाड़ी में पंचायत है वहां जाना है सुर्या कहां है यह आ गया पापा क्या हुआ वो की उत्रा है ऐसा कुछ नहीं है पापा भावी के माई के जाने के बाद यह ऐसा ही है पापा कुछ दिनों की बात है वो आ जाएगी चाहे तो उससे मिलकर आजा ठीक है पापा इनवा बेटी तू कब आई आज सुभा ही ससुर्जी ओ इसके साथ आई मा के साथ आई क्या नहीं ससुर्जी जब चाचा जी के साथ रूद्र घर पर आया था तो इसने इनका हाल बताया था तो मुझे बिलकुल अच्छा नहीं नहीं लगा और मैंने मा से पूछा तो मा ने कहा इस साल तुम पती के साथ रहोगी तो सब कुछ अच्छा रहेगा अभी मत जाओ सुभे चली जाना ऐसा बोली और सुभे रूद्र मुझे यहां पर लेकर आया अच्छा किया बेती इस हाल में ज्यादा ट्रेवल करोगी और कुछ हो गया तो पापा ऐसा कुछ नहीं होगा अच्छा कि नमस्ते जमीदार साब आये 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 पुझा की तैयारी कैसी चल रहा है मालिक फिर क्या बात है डर्सल हमें एक दिक्कत है अब समझ में नहीं आ रहा कि आपको कैसे कहें ठीक है जो भी बात है यह मालिक वो मंदिर को पेंट करना है और वो घोड़े को भी पेंट करवाए चार-पांच साल हो गये उसे भी कर देंगे तो अच्छा होगा इसके लिए आप चिंता क्यों कर रहा है जो भी खर्चा होगा मैं दे दूंगा घर पे आके ले लेना दन्य यहां क्या पंचायत हो रही है यहां कोई पंचायत नहीं चल रही है आप पूछे जमीदार क्या हो रहा है यह ऐसे ही है क्यों भाई राम रतन मैं तुम्हारा काम हलका करने आया हूं तो यह लोग क्या बोल रहा है मुझे इस गाहों में मेरे अलावात तुम्हारी बलाई च नहीं हो रही है लगता है तुबहोत बड़ा हम लंकी है लगता है तुने जो मंदिर वाला गोड़ा अरे मंदिर के घोड़े को सफेद कलर लगाए जाता है काला रंग नहीं लगाते हैं समझा चलो ठीक है आज़े अंश्राए तो ऐरा अपना मुंत करेंगा यह अंश्राइब करख मतंक वाउसर इंसान बनेंगे यह इंसान हर जगांदे मार कर का मरेंगा तक हम भ besten के बारे में भूल घा से मर खाने दे इसकी नजर और उसकी नजर सिर्फ पैसे पर रहती है ध्यान रखना ओड़ी ते रहो का ना तुझे मार के कहाशन की यह लोग तो मारने पीटने के बात कर रहे हैं इतना होने के बाद मेरा यह रुकना ठीक नहीं होगा क्योंकि इस जमिनदार की आईजट नहीं होने वाले गाड़े निकाल ठीक है उन्हें छोड़ दीजिए आप शाम को घर आ जाए जितना पैसा चाहिए मैं दे दूगा ठीक है वालिक नबास्ते हैं चलो चले अब तक तुम सोई नहीं क्या कर रही हो मैं आपके भाई को दूद दे कर आती हूँ आप जाए सोच आए क्यों वह आकर खुद पी नहीं सकता तु सारा काम खुद कर रही है यह वेलो और पशुपती कहां गए है तुम्हें अकल नहीं है क्या क्यों डाटरा एसे नहीं पापा ऐसे ही इसको दूद दे दो लो खुद ह क्यों पापा को यहां लाकर दे सकती हो और मुझे नहीं दोगी मेरे रूम में भिजवाओ ठीक है आप जाओ सब लोग इससे काम करवाएंगे तो कैसे चलेगा पापा ए तो ऐसे गुसा क्यों कर रहा है तुझे सब पता नहीं है क्या इस हाल में अगर यह घर का काम करेंगी तो डिलिवरी नॉर्मल होगी यह आ जाएगी जा तुझा कर सोजा जल्दी आने की कोई ज़रूरत नहीं है ऐसा करो पुरा काम करके आना हम जाकर उसे दूद दे दे ठीक है ससुर जी सुनिये सो गए क्या नहीं ठीक है दूद पीकर सो जाएए मुझे नहीं चाहिए है हुआ मुझसे नराज हों क्या ऑख गियो मैंने घर का काम करने से मना किया एं लेकिन सुनती नहीं सफेस्थ करते हैं ससुर जीनि मेरी मा भी कह रहा थी इस हाल में घर का काम करना अच्छा होता है कुछ भी करो जाओ ए है तूद पीकर सो जाओ तुम खुद पीलो मैंने तो पी लिया है आप भी लीजे ना ठीक है तू आधा मैं आधा ठीक है आधा आपके बेटे के लिए और आधा आपके लिए आपके लिए आप पीजी कर दो कर दो ठीक है अब आप सोजाएए कर दो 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 प्त्राउ कि अपरे हुआ। यह कहाँ चली गई, कहाँ गई होगी इन्बा वली, कहाँ चली गई इन्बा, किधर गई इन्बा वली, इन्बा वली, इन्बा वली कि द्लवत्रा क्या हुआ सुर्यय की आवास लाज दिया भावी कहीं चली गए भया उनको तूड़ रहे हैं इतनी सी बात है यहीं कहीं होगी जाकर धूड़ों से नहीं पापा पूरे वो इस वक्त कहां जा सकती है कुछ समझ में नहीं आ रहा है मालिक मालिक अपने कुए में क्या हुआ वो वो कुए में क्या हुआ क्या हुआ में आप आईये मालिक ठीक है चल अले बापे बली हुआ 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 आईये मैं त Preis me कर दो अ कर दो कि उन्हार वाट कि लोगठा, इन्हार है इन है कि अधिए नहींद। घर यहाँ है झाल झाल भाईया क्या भाईया आप यहां पर लेटे हुए हैं मुझे बहुत दूख हो रहा है मैं भी बहुत परिशान हुँ भाईया यह मुश्किल की घड़ी है भाईया आमें हिम्मत से काम लेना होगा और पापा को भी हिम्मत देनी होगी मैं आपने आपको हिम्मत नहीं दे पा रहा हूँ तो पापा को क्या हिम्मत दूँगा मैं कैसे आपको समझाओ मेरी खुद समझ में नहीं आ रहा है धीरे धीरे सब कुछ ठीक हो जाएगा भाईया आप उठी हम घर चलते हैं ठीक है ना चलो भाईया पापा घर पर अकेले हैं प्लीज भाईया चलो ना प्लीज चलो उठो भी सुनिये सुनिये आप यहां क्यों सो रहे हैं मैं आपको कहा का डूण रही हूं सुनिये ना मा ने फोन किया था क्यों कोई खुशकबरी है जो पूछ रही है शादी हुए सिर्फ दो मैने हुए है इत्ती जल्दी खुशकबरी कैसे पूछेंगी दो मैने हो गए क्या तेरे साथ रहता हूं तो वक्त का पता ही नहीं चलता मुझे भी लेकिन आपसे कर रहने वाली हो क्या यह जब नहीं हो सकता मेरी मौसी की बेटी बड़ी हो गई है मुझे जाना ही होगा मैं भी तुम्हारे साथ हूंगा यह लड़कियों का मामला है आप नहीं आ सकते और सफुर जी भी आपको नहीं आने देंगे और सिर्फ दो दिन की तो बात है दो दि कैसी बात मत करना मैं तुमसे अलग दो मिनिट भी ने रह सकता पता है न तुझे झाल, यह जो जा आपको जो दो दोने भी तुमसे अलग आने दोड़कियों कि आसे आपको नहीं आपको जहीं आपको नहीं आने दो दोने पाता है जाल, से अले दोने हो। आप बिल्कुल चिंता मत कीजिए आपके घर पुलिस नहीं आएगी आपके घर क्या इस गाउं में भी पुलिस नहीं आ सकती उनकी जो ट्योटी हैं उनको करने दीजिए आज तक हमारे जमीदार को किसी के सामने हाथ बांद कर जवाब देने की जरूत नहीं पड़िये आप फिकर मत कीजिए जो नसीब में लिखा है वो होकर रहेगा ये भगवत गीता में भी लिखा हुआ है इस मामले को लेकर पुलिस आप से सवाल करें ये अच्छी बात नहीं है क्योंकि ये जमीदारी परंपरा पर एक धबा होगा जो कुछ भी होगा वो मैं देख लूँगा आप किसी बात को लेकर चिंता मत कीजिए आप सिर्फ शान्त रहें ये काफी है मैं कैसे शान्त रह सकता हूँ एक ही वक्त में दो जिंदगी है कुछ दिनों के लिए ये दुनियादारी और रिष्टेदारी से बाहर रहेंगे तभी इस परिस्थिती से निकल पाएंगे आप इस दुख से हम कभी बाहर नहीं निकल से वालिक आपने बुलाया क्या लेकिन जिसने मुझे इस हाल में पहुचाया है मैं उसे छोड़ूँगा नहीं आप गुसा मत कीजिए वक्त हर जखम का मरहम होता है और वक्त के पास सब हल है एक दिन सच सब के सामने आ जाएगा अगर आप कहेंगे तो पुलिस के पास चले जाएगे सुनो भाई को कुछ पीने को दो नहीं नहीं मुझे कुछ नहीं चाहिए मालिक का खयाल रखना इनको कहीं अकेले जाने मत देना खयाल रखना इन जब बातों का ठीक है मालिक ठीक है फिर मैं निकलता हूँ पश्यूपती मालिक कहां जा रहा है हमने जिसको बंद किया है मालिक उसको खाना देने जा रहा हूं वह यहीं उसको छोड़ा नहीं नहीं मालिक ठीक है उसे खाना देका छोड़ दो ठीक है मालिक रात को मेरे लिए खाना मत बनाना ठीक है मालिक रूतर कहा है छट पे है मालिक ठीक है जा कि तुम्हारा जमीदा इसी तरह का खाना खाता है क्या हमेशा जो दिया चुप-चप खा तेरे आतों का खाना खाने से बहुत डर लगता है मुझे क्यों कहीं जहर भैर मिला दिया तो मैं तुम्हें जहर क्यों दोगा भला तू मुझे जहर क्यों देगा अच्छा मुझे एक बात बता जरा उसके घर वाले शान दो गया है क्या अरे तो चुपचप खाना खा तू अपनी लंबी जवान के वये से आज यहां फसा हुआ है हाँ हाँ मुझे पता है मेरी जबान लंबी है लेकिन तुने जो काम किया है उसके बाद तुझे कहा होना चाहिए तुम्हें खाना खाने के बाद जाने के लिए बोला है तेरी जवान जितनी चलती है न तुम्हें तो यहीं बंद करकर रहना चाहिए तीस एकड में नारियल का काम एक आकेले आदमी से तुम लोगों ने करवाया है पुरा शरीर दर्थ कर रहा है एक खंबा तो लागे पिला मुझे देख, मुझे इन सब की आदत नहीं है मुझे मंदर जाकर दिया जलाना है तो खाणा खागर चुप चप निकल जा या फिर दूसरी लॉरी आ रहे है उसका भी काम करेगा सुन अगर तो टाइम पर काम नहीं किया पापा, आपने खाना खाने से मना कर दिया, तीन दिन से आपने कुछ नहीं खाया है, ऐसे तो आपकी सिहत और बिगड़ जाएगी पापा, मैं दूद पी लूँग, तू जा कर खाना कर, मालिक खाना लगा दूँ क्या, तुम खाना लगा आओ, मैं नहीं लेकर रहाता हूं, ठीक है मालिक, वश्युपती, जी मालिक, जो जा रहा है उसे बुला, किसको मालिक, अरे वो उसका नाम क्या है, जिसे पकड़ा था, क्यों मा पापा उसे क्यों भीजा, जब वल्ली की मौत हुई था मेरे घर पर, बाहर का सिर्फ यही एक आद भी था, और यह कुए के पास क्यों गई थी, वो खुद फिसल कर गिरी या फिर किसी और ने उसे, ऐसा मत सोचो पापा, भाभी का पैर फिसल गया होगा, तू चल मालिक मेरे घर पर क्या हुआ है यह तुझे पता है न, पता है, तू जहां था, वहां से कुवा पास था, तूने कुछ देखा, उस रात को करीब 11-11 बजे होंगे, निन नहीं आ रहे थी तो मैं बैटा था, तब मुझे किसी के कदमों की आहट सुनाए दी, तो मैं उड़ गया, त अंधिरा था, इसलिए मुझे ठीक से कुछ दिखा नहीं दिया था, वो दिखने में कैसा था, वो कद काटी से अपने चोटे मुलिक जैसा था, यह बात तुमने पहले क्यों नहीं बताई, मालिक ये बड़े एकर का मामला है, इसलिए मैं कुछ बोलने ही रहा था, मालिक, अ सुन मालिक इस बारे में किसी को पता नहीं चलना चाहिए मैं किसी को नहीं बताऊंगा मालिक तुम जाओ पुशुपती मालिक मुझे लगता है कि वो मुझसे कुछ ही पा रहा है तो चुप चाप उसका पीछा करें ठीक है मालिक वो कहां जा रहा है क्या कर रहा है सब मुझे पता चलना चाहिए ठीक है मालिक खाना बेलू है तुझा ठीक है मालिक हाँ रुद्रा वल्ली की मौत में कुछ न कुछ रहसे जरूर है ठीक है तुम जाकर खाना खाओ और आप हुँ कि दमको यह पशुपती चोरी चीपे अभी कहां जा रहा है रहे होई देख जमीदार वह चोरी से जाए या खुले आम जाए इससे तुम्हें क्या करना है दूसरे के मामले में दखल अंदाजी बिलकुल मत करो अरे ऐसा नहीं है इस गाओं में कुछ गलत ना हो इसका खयाल तो मुझे रखना चाहिए ना अरे पहले खुद की तो रख्षा कर उसको चोड़ो जमींदार वह तो हर बात में रोब तो करते रहता है उसकी आदध है आप रुकिये मामला क्या है मैं देखकर आता हूं तुम देखते रहो जमींदार मैं आभी आता हूं जमींदार यह क्यों रहे का हूँ बात सुनों जमीदार वह पशुपती जो खेल खेल रहा है ना मैंने काम मुझे भी खेल लाए तो मुझे मार बार के बगा दिया उसने ऐसा किया रुक जाओ जमीदार मैं अभी जाकर उसको शबख सिका रहा हूं क्या सुबर आओ मैं तुछ से मिलने वाला था तु समय आ गया है यार बहुत सारा काम था अभी तो मैं वर्मा तक जाकर आया हूं कौन है इस गाव में नया दिख रहा है पशुपती ए मेरे आदमी को खेल में शामिल नहीं करेगा कह रहा था अबया यह बस हो गया बस हो गय तुम्हें भी उम्मार कर भगा दिया तप्फू में उसने नहीं लातों से बारा क्या जाए जा पास बारा हम लोग लेकर आए वही बहुत काफी है अड़े पसले तोड़ देगा तुपकर एक बड़ा इंसा जा रहा है और तूसे रोक रहा है जाओ मैं उसे बताता हूँ अरे यार वो बेचा रहा है उसे क्यों फसा रहा है देख यार अगर तूस पर दया दिखाएगा ना तो जिंदे की बर वो घर हमारे हाथ में नहीं आने वाला है मुझे एक बात बता तुझे घर चाहिए कि नहीं तो थोड़ी देर शांत रहे ये काम ते से कहीं को ना ज्यादा मिलेगा तुझे समझा क्या बोलता है फिर ठीक है काम होने के बाद मैं तुम्हें खबर कर दूँगा तुम बार बार इस गाउं में मत आना कहीं समीधर को खबर हो गई ना तो मेरा जीना मुश्किल हो जाएगा और मैं इस गाउं में रहनी पाऊंग यह क्या जंदार की बात कर रहा है असने से कम हो जाएगा तुम चिंता मत करो मैं पक्का प्लंग कर रहा हूं मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है जल भाग यहां से मैं यहां नहीं रहूंगा गुंटूर जा रहा हूं काम पूरा कर देना जाने के लिए बोल रहा हूं ना यह तो मुझे एज़त ही नहीं दे रहा है तुझे कोई और काम धंदा नहीं है क्या जब देख मुझे परिशान करता है काम बाली कि धर गए ये कि धर गया नो कि धर गया उससे पूसर अपना रहे गया यह तो कोई नहीं है यह लोग कहां चले गया यह दोनों लगता है उसको अपने खेल में मिला लिया होगा नहीं तो क्या वह जमींदार है तुझे पता नहीं वह खेलने में माहिर है यह क्या हालत हो गए आपकी आपकी दोती कि धर गई अरे अपने धोति नहीं होना चाहिए इसलिए अपनी धोति निकाल कर दे दिया आपको जुका कर कुछ दे रहा था क्या वो मुझे ना दन्यबाद बोल रहा था दन्यबाद बोला लेकिन दन्यबाद जुका कर देते हैं कि धोती दिया है न वह सब छोड़ो यह नाक से खुन क्यू आ रहा है आक है तो पून भी आएगा सर्थी भी होगी ऐसी बाते कभी जमिंदार से मत पुछना समझा कथे पश्यूपती जी मालिक मैं कलेक्टर से मिलके तलाब के बारे में बात करके आता हूं रुद्रा का चेरा उत्रा हुआ है ऐसा लगता है जैसे उसकी तवियत खराब है उसे डॉक्टर के पास लेजो ठीक है मालिक मालिक वो सिंगरासू हां कल तुमने उसका पीछा किया था मालिक वो ठीक इंसान नहीं है मैं कल रात ही आपको बताने आ रहा था लेकिन आप सो गए थे वो ठीक इंसान नहीं है किसी अंजान आदमी से मिलकर बात कर रहा था वो अपने गाओं का भी नहीं है वो लोग इसके बारे में बात कर रहे थे ये तो मैं ठीक से नहीं सुन पा पर बीश में वो मानिक आकर सारा काम बिगाड़ दिया मुझे सिंग रासुपर शक है कुछ ना कुछ तो गरबड लग रहा है अगर उसको पकड़कर मारेंगा तो हो सकता है वो सच बता दे ठीक है तो अभी उसका पीछा मत चीक है मैं देख लूँगा तो रुद्रा खुलिकर जा मैं कुछ और इंतिजाम करता हूं ठीक है कि अरे कुंझू सुबा से जमीदार दिख नहीं रहा करी फस गया इस तुम्हें वह बात पता नहीं है क्या नहीं पता है तब यह तुछ रहा हूं वह अपना गया गुजरा जमीनदार है ना उसको घर के काम के लिए काम वाली चाहिए थी उसने क्या किया पता है सीधा पोने पर इंसान जिन्दा रहेगा क्या है मार ह्याँ थे अर जुझा टा यहथे कं यह कि उख सब्सक्राइons सांथ मुझे का में तरह मुझे क्या सिद्दा यह बिस्तर मैं जब लैट लेक्मिंए होगा यह तो अच्छी तरह से साइकल को धक्का मारती हुए आ रहा है यह वार खाने के बाद भी दर्द नहीं होने का नाटक कर रहा है चल चल के देखते हैं तुम लोग किदर जा रहा है वो जमीदार कि ऐसी है पूछली है क्या हुआ जमीदार आप ऐसे टूटे-फूटे क्यूं लग रहे हो करने के लिए बुलाया था कैसे होगा अरे घर पे जो काम करते वह काम और वो लिए जिस काम के लिए मैं गया था वो नहीं बना आप ठीक तो हो ना नहीं होगा नहीं होगा इसलिए दर्द हो रहा है दिल में जमीदार आपको जिस जगह पर तील है वह बहुत स्ट्रॉब है जमीदार जी यह सब चोड़िए उधर एक बार देखिए यह तु क्या बोल रहा है उसकी बीवी आ रही है देखिए वह इधर ही आ रही है हम लोग यहां से भाग चले क्या कुछ नहीं करेंगा वह क्या बोलती दाए प्रणी परणी तो जोड़ा मत मुझे तुम्हारे साथ तुम चीनता मत करो थोड़ा गयाप मिलते ही यह बुढ़ा कैसे उरत खंदे पर हात रक उसको सेहला रहा है देख यह बुढ़ा कभी नहीं सुधरने वारा है आपको भी पता चल गया क्या गायल तो मैं भी हु क्या इस बात के लिए उसे मार डालेंगी क्या मैं यही ही सोच रहा था लेकिन मैं तो तुम्हारे सामने कड़ा भी हूँ तुम्हारे सामने कड़ा बी हूंक मार डाला क детей को मार डाले कि से ऑर रहने के लिए हम क्या क्या करें उसे मार डाला क्या यह तो क्या Olrais है देखो जमीदार हम दोनों को आपके बारे में सब कुछ पता है कल आपके और सिंग राजू के बीच पे जगड़ा हुआ था तो इसके लिए उस जगड़े में आपने घुस्से में सिंग राजू को मार दिया तुम लोग क्या बोल रहे हो तुम दोनों मिलकर मुझे जेल ब मुझे नहीं पता मालिक पूछ रहे ना तू ठीक से बता रात में वो घर पर नहीं आये तो मैंने सोचा कि पीकर कहीं पड़े होंगे इसलिए में लापरवाई से उनको डूड़ने नहीं गई पशुपती मालिक तो एक काम कर बोली मालिक तो इसके साथ जा मनिकरी को भी ठीक है मालिक यह सब किस ने किया है हम उसका पता लगाते हैं मैं सब देख लूगा तुम जाओ इसलिए कर जाओ ठीक है मालिक चलो आजाओ मालिक ने कहाना सब देख लेंगे चलो चलो आजाओ आजाओ मालिक छोटे मालिक को मैंने समझाया वो नहीं समझे सूट केस निकाले का रख दिया मेरे समझाने पर तुनहीं मानेगा न मैं आपको पहले ही मना कर चुका हूं पापा, उसका प्यार तेरी आँखों पर परदा डाल रहा है तू पहले वाला रोदरा नहीं रहा भाई के मरने के बाद तू इकलोता वारिस है कर इस बाता खमन तो नहीं होगे तुझे जब तक मैं हूँ तू से शादी करके इस चौकट पर नहीं आ सकता भाईया ने जुगलती की मैं वो नहीं करने वाला हूँ चुपकर तेरे भाई की बात करने की तेरी उकात नहीं है कुछ बातों को दिल में दफन करके अगर मैं खामोश बैठा हूँ मालिक तो जमीन दारी परंपरा की मान मर्यादा के लिए अगर तेरी शादी के वज़े से सब कुछ बिगड़ दे वाला है तो मैं खामोश नहीं बैठूंगा मेरे सवाल का जवाब दे कर जा मालिक छोटे मालिक तो नहीं समझ रहें आप गुसा ना करें जब तक आप यहां पर है मैं उसे लेकर नहीं आऊंगा चलता हूं देवकी यह भी मुझे छोड़कर चला गया झाल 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 मालेक मालेक अब हमें समय को नष्ट किये बिना जल से जल वहां पहुचना होगा मालेक छोटे मालेक यहां आओ पशुपति आ रहां मालेक कहां है आप छोटे मालेक हां बोलो ना यहां आओ पशुपति आ रहां मालेक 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 मुझे यहां बुला के खुद कहां जले गए मालेक कर्क करना आदा आगा तुँ क्यों सिर्फ छोटे मालिक से ही मिलेका और मैं कबसे तेरा इंतजार कर रही हो उसका क्या बिए से नहीं मिलेगा कौन छोटी मालकि नहीं बडी मालकि यहां जलतना चोटे मालिक, चोटे मालिक मुझे माफ करदो, मुझे छोड़ दो आप हो क्या, क्या हुआ, बताईए क्या हो आपको, जेल से भाग कर आया है, क्या हुआ, इधर देखो, छोटे मालिक से आपकी जमनात की बात की थी, इससे पहले आपको भागने की जरुवत क्या थी, अब क्या कह रहे हो गई, उस दिन मेरा दिमाग कैसे खराब हो गया, पता नहीं, क्या कह रहे है अप, उस दिन वो घटिया दारों पीनी के वज़े से, मेरी बुद्धी ब्रस्त हो गई थी, जस दो जदोएगाँ हर वे क adjusting को 리모 कर बहुआ को दो कि भिजस कर भी हुई वह कर दो हुँ कर दो तू है क्या मैं तो डर गई थी पानी चाहिए क्या नहीं मुझे आप चाहिए क्या बात कर रहा है तू पिया है क्या तूने बाहर जा कल हिसाब के किताब करते हूं तेरा क्या तूने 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 झाल झाल अले कि मंधिर में दिया जलने जा रहा है क्या किसी और कांग चाहिए वह बहुत जरूरी काम है क्या तुझफे तेरा जाना जरूरी है क्या यह नहीं बताएगा तो चलेगा लेकिन तूदो दिन से मेरा पीछा क्यों कर रहा है ये बता मुझे मैं तेरा पीछा कर रहा हूं पागल है क्या सैच कहूं तो तेरा पीछा मुझे करना चाहिए मैं सिधा मुद्धे पे आता हूँ अब वो बेचरी पेट से थी, उसको तुने क्यों मारा एए, क्या बोल रहा है, मैंने उसे का मारा एए, मुझे सब कुछ पता है और वो सब मैंने अपनी आखों से देगा था उस रात को मैं नहीं सोया था और तू भी नहीं सोया होगा, मुझे पता है मुझे माफ कर दो, मुझे से अंजाने में गल्ती हो गए यह बात तुम किसी को मत बताना ओट रहे, ओट रहे, ओट रहे किसी को बताना मत का लिए यह सब रहने दे उस रात को मैं बिलकुर सोया नहीं था क्यों यह पुछेगा नहीं क्यों उस रात को मुझ तो मुझ से मिलकर गया था कि काली भाई काली भाई सुन रहे हो गया कौन है कि अधिर क्या कर रहा है आप से बात करनी है ठीक है क्या बात है बोल मैंने सुना है अपने काओं के मंदिर में बहुत कीमती सोने की मूर्थी है तो इसके लिए यह सब चुटे-चुटे काम करना पंद करते एक बड़ा हाथ मारते हैं और एक साथ सेटल हो जाते हैं वह जमीद कैसे मुझे वह सब नहीं बता मैंने काम बता दिया अब काम कात्म कैसे करना यह तू सोच ठीक ठीक है तुझा किसी ने तुझे देख लिया तो अच्छा नहीं होगा तो कि वह तो आसानी से बोल कर चला गया लेकिन वो तो जमीदार का मंदिर है कैसे करूंगा मैं मैं यह सब कैसे करूंगा यह सोची रहा था तभी तू अपनी गौद में लास लेकिया आया तो मैं पूरी रात सोचता रहा कि मंदिर की चावी तेरे पास रहती है उस दिन जब तू खाना देने आया था तब तूने ही मुझे बताया था ना उस दिन जब मालिक ने खुनी क करते साउवा करता काल से फीरो तपना को नी संब में हुए।SON rése квagini कितSo civil बुर्चे बताए था हिए। और भाज़ा कर दो दो जाओ, दो है तो जाओ, और अजय तो इसना? कर दे जाओ, सेल जाओ Newsday,P571? कर दो जाओ, तो है, तो है? कर दो है? झाल कि प्रॉ favored सुए पाल मध्रल कि झाल कि प्रॉप प्रक उाँ कि प्रॉप जिसने भी मुझे इस हाल में पहुचाया है, मैं उसे नहीं छोड़ूँगा आप चिंता मत किजिए, मैं सब देख लूँगा अगर मालिक गलती से पुलिस टेशन चले गया तो पुलिस को सब कुछ मेरे बारे में सचसे पता चली जाएगा और वो मुझे नहीं छोड़ेगी, इसी लिए तुम यहाँ पर, क्या बात है? मालिक, ये बात मैं कैसे कहूं मुझे समझ में नहीं आ रहा है बात क्या है वो बटाओ मालिक, अगर ये बात बाहर चली गई तो मेरी मौत निश्चित है अरे, बोलो ना आप मुझे बचन दो, कि ये बात आप ना किसी से पूछेंगे और ना किसी को बताएंगे किसी को नहीं बोलूँगा, बताओ आप मुझे बचन देंगे, तो ही ये बात मैं आपको बताऊँगा बचन दिया मुझे अब इस बात पर यकीन नहीं हो रहा लेकिन मैंने अपनी आखों से देखा है इसलिए आपको बता रहा हूँ अपनी बड़ी मालकिन बल्ली के मौत के जमिंदार जमिंदार है क्या? क्या बोल रहा है तू? हाँ मालक मैंने यह सब अपनी आखों से देखा है मैं बड़ी मालकिन के हाथों से खाना खाया है इसलिए मैं अपना फ़र्च समझ कर ये बात आपको बता रहा हूँ और अपनी कुल देवी की कसम खागर कहता हूँ कि ये बात मैंने आपके अलावा और किसी को नहीं बताया है जो, जो हैंसे मालक, क्या हुआ? आपने कहा था कि आज मंदिर जाना है आज कल भगवान पर से भी विश्वास उठने लगा है सोचा था मंदिर जाकर मन को थोड़ा शान्त करके आउंगा अगर भगवान सच में होता, तो ऐसा होता क्या? मालक, मैंने आपको इस तरह से कभी निराश नहीं देखा सब तक्दीर का खेल है ये तक्दीर नहीं, साजिस है मालक तो ये क्या बोल रहा है? बड़े मालक, मेरी जुवान सुसल गूई आप चले न मालक तो कुछ बोलने वाला था, बोल क्या बात है? मालक, आप ये बात मत सुनिए बोले के लिए बोला ना? मालक, इस बारे में आप ना सुने तो अच्छा है मुझे माफ कर दीजे मालक मालक, मैं आपको बताता हूँ लेकिन आप गुस्सा मत कीजेगा मालक तू अभी बता रहा है के नहीं? मालक, आप बड़ी मालकीन की कसम खागर कहो कि आप इस बारे में किसी से कोई बात नहीं करेंगे नहीं तो आप मेरा गलावे काट देंगे तब भी मैं आपको ये नहीं बताऊँगा क्योंकि मुझे आपकी मान मर्यादा जरूरी है मैंने आपका नमक खाया है मालक मालक, ठीक है उड़ जा, मैं अपनी बेवी तेवकी की कसम खागर कहता हूँ बोल, मालक अपनी बल्ली मालकीन के मौत के जिम्मेदार अपने छोटे मालिक है मैं कसम खागर कहता हूँ मैंने अपनी आखों से देखा था पया पैर फिसलने से किरी या किसी और ने उसे ऐसा मत सोचो पापा उनका पैर फिसल गया हूगा वो दिखने में कैसा था वह कद काठी में छोटे मालिक जैसा था यह बात उमने पहले क्यों नहीं बताई यह बड़े कर का मामला है मालिक इसलिए मैंने आपको नहीं बताया था मालिक मेरी गल्ती के वजय से जम्हिंदार के घर के परिस्तिती ऐसी हो जाएगी यह मैंने कभी सपने में में नहीं सोचा था अब नहीं बचे छोड़ दो मुझे माप कर दो तु कहां तक मुझसे भागेगा नहीं बचेगा तू अब हमें कितना समय लगेगा वहां पहुचने में दो तीन घंटे में वहां पहुंच जाएंगे कि अगे कि अगे कि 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 यादेवी सर्वभूतेशू शक्ति रूपेन स्वंस्तिता कि अधि कि कि अधि कि अधि कि कि अधि कि अधि कि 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 अधि कि अधि कि अधि कि अधि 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 आपने बुरा समझा वो बुरा नहीं था भवान की शक्ति के सामने कोई तोष्ट आत्मा कभी नहीं जीट सकी है आज के बाद सब शुब होगा ठीक है स्वामीची आप सब लोग खुशी से जीए फिर वो दोनों खुशी-खुशी जीनने लगे है ना दादा जी हाँ बहुत खुशी के साथ अश्विनी श्री किदर हो तुम दोनों मा बुला रही है चलो टाइम हो जाओ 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 तुम दोनों अब तक सोई क्यों नहीं हो हम दादा जी से कहानी सम रहे थे लगता है अब तुम दोनों जूड भी बोलना सीख गई हो आजकल तुम दोनों बहुत बिग पर दादाजी वा कहानी सुना रहे थे है ना हाथी तो वा कहानी कौन सुना रहा था आ आिनी सुना उप मात्वधान, तो कहानी कन्या रहे है ना हुआ सुना रहे थे हैं दो वा रहे हैं झाल झाल